तो हेलो बच्चों, नमस्कार, एक बार फिर से आपका स्वागत है अपने YouTube channel विनय की पाठशाला में। आज दोस्तों हम लोग इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे exercise 3B और ये भी हमारी कक्षा छः की गणित की इकाई तीन पूर्णांक से ली गई है। तो चलते हैं दोस्तों, देर किस बात की, और शुरू करते हैं आज की क्लास। और इसमें आप देख रहे होंगे बड़ा अच्छे अच्छे कुछ चित्र टाइप के आपको दिखाई दे रहे हैं। तो ये एक्सरसाइज भी बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो दोस्तों चलते हैं प्रश्न नंबर एक की तरफ, और वो हमारा दिया गया है कि निम्नांकित प्रश्नों यानी कि प्रश्न एक और दो में केंद्रीय खाने की संख्या उसके चारों ओर के पटलों पर अंकित संख्याओं से किसी प्रकार संबंधित है, प्रश्न चिन्ह वाली संख्या ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पे देखो, केंद्रीय संख्या का मतलब है ये वाली संख्या। तो ये वाली संख्या जो चारों संख्याएं लिखी हैं उनसे किसी प्रकार से संबंधित है। वही काम यहाँ पे भी, वही काम यहाँ पे। तो किस प्रकार से संबंधित है पहले तो हमें वो जानना है, और उसके बाद अंत में जो बीच वाली संख्या है, यहाँ प्रश्नवाचक चिन्ह लगा है, इसका मतलब यहाँ पे हमें संख्या बतानी है, कौन सी संख्या आएगी उसको हमें बताना है। तो देखो संबंध क्या है, ये देखो, ए, सोचो आप लोग भी सोचो, हम बता रहे हैं आपको। इन दोनों को जोड़ दो, ये वाली पंद्रह और चार क्या होंगे उन्नीस, ठीक है, और इन दोनों को जोड़ दो तो माइनस सात और माइनस तीन हुए हमारे माइनस दस, ठीक है। अब जो भी बचे उन दोनों को ऊपर जोड़ दो, तो 19 प्लस के 10 माइनस के कितना आ गया हमारा, प्लस का 9 आ गया। समझ गए आप लोग। इसमें देखो वही काम, प्लस के 21 माइनस के 13, तो 21 में से 13 चले जाएंगे, कितने बचेंगे 8। इन दोनों को जोड़ दिया, इन दोनों को जोड़ो तो माइनस नौ प्लस ग्यारह, तो 11 में से माइनस नौ चले जाएंगे, बचेंगे दो। अब जो दो संख्याएं आई इन दोनों को हम जोड़ देंगे। वही काम जो यहाँ किया वही काम यहाँ किया, आठ और दो दस आ गए, ठीक है। अब वही काम हम यहाँ पे करेंगे। तो देखो सत्रह और चौदह इन दोनों को जोड़ दो, सात चार ग्यारह हासिल लगा एक, एक एक दो और एक तीन, इकतीस आ गया, ठीक है। माइनस अठारह और माइनस पंद्रह जोड़ दो, दोनों माइनस की संख्याएं हैं जुड़ जाएंगी, आठ पाँच तेरह की तीन हासिल लगा एक, एक दो और एक तीन, और ये माइनस के हैं, तो प्लस के इकतीस माइनस के तेईस, इन दोनों को आपस में जोड़ दो। तो देखो माइनस की ज़्यादा है संख्या है, कितनी ज़्यादा है, माइनस के दो ज़्यादा है, तो यहाँ पे हमारा माइनस दो आ जाएगा और यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो देखो इसमें माइनस दो कहाँ पे है, पहले वाले में है, तो यही हमारा आंसर आ जाएगा। आसान है ना प्रश्न? अब दूसरा वाला देखो आप लोग अपने मन से। तो दूसरे में देखो, इधर देखो, दूसरे में क्या करेंगे, ये दस कैसे आया पहले मैं ये जानना है, तो उसके लिए पंद्रह और ग्यारह जोड़ो, पंद्रह और ग्यारह, पंद्रह दस पच्चीस और एक छब्बीस आया, और उन्नीस और माइनस तीन जोड़ो तो माइनस तीन है तो उन्नीस में से तीन कम हो जाएंगे, सोलह बचेंगे। ठीक है, अब यहाँ पे देखो ऊपर वाले में हमने जोड़ा था लेकिन यहाँ पे जोड़ने से नहीं आएगा, दस हमें लाना है तो छब्बीस में से दस हम क्या करेंगे, घटाएंगे, तो जब छब्बीस में से दस, सोलह घटा देंगे तो हमारा आ जाएगा दस। ठीक है, वही काम यहाँ पे देखो, दस और सात हो गए हमारे सत्रह, पाँच और चार हो गए हमारे नौ, इनमें से दोनों को घटा दिया एक में दूसरे को, तो सत्रह में से नौ गए, आठ हमें मिल गया। ठीक है, अब वही काम हमें जो है इधर जो दिया गया है उसके लिए करना है। तो देखो बारह और छः कितने हुए, अठारह जोड़ दिए, आठ और पाँच कितने हुए, तेरह जोड़ दिए। अब क्या मैंने बताया आपको, इसमें से इसको घटा देंगे तो अठारह में से तेरह गए, कितने बचेंगे, पाँच। कितने बचेंगे, पाँच। तो अब देखो यहाँ पे पहले में है नहीं दूसरे में, तो यही दूसरा ऑप्शन मेरा पाँच जो है सही हो गया और यही हमारा आंसर आ गया। तो बच्चों देखा कितना आसान प्रश्न था, I hope कि आप लोग समझ गए होंगे। तो अब हम लोग चलते हैं इसके अगले प्रश्न यानी प्रश्न नंबर तीन पर। तो बच्चों हमारा यहाँ पर तीसरा प्रश्न दिया गया है कि अपनी अभ्यास पुस्तिका में खाली जगह को भरिए, रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है। बहुत आसान है, दो पूर्णांकों का योगफल सदैव, तो ये दो पूर्णांकों का योगफल सदैव पूर्णांक ही होता है। ठीक है, दूसरा है दो धन पूर्णांकों का योगफल सदैव, अगर धन पाँच में धन तीन जोड़ेंगे तो ऋण की संख्या थोड़े ना आएगी, धन की ही संख्या आएगी, यानी धन आठ आएगा। तो दो धन पूर्णांकों का योगफल सदैव कैसा होता है, धन पूर्णांक ही होता है। ठीक, अंत में तीसरा रिक्त स्थान है कि दो ऋण पूर्णांकों का योगफल सदैव, और यहाँ पे फिर से देखो ऋण तीन और ऋण आठ, ये दोनों धन में थोड़े हो जाएंगे, दोनों संख्याएं जुड़ेंगी, ग्यारह होंगी, लेकिन चिन्ह हमेशा ऋण का ही रहेगा, तो ये ऋण ग्यारह हो जाएंगी, यानी ये भी ऋण पूर्णांक होगा। दो ऋण पूर्णांकों का योगफल सदैव ऋण पूर्णांक होता है। ठीक है, तो इस प्रकार से आपने देखा कि ये हमारे रिक्त स्थान की पूर्ति हो चुकी है और इसी के साथ हमारा प्रश्न नंबर तीन कंप्लीट हो गया है। अब हम लोग चलते हैं इस एक्सरसाइज के अंतिम प्रश्न यानी प्रश्न नंबर चार पर। तो बच्चों हमारा यहाँ पर चौथा प्रश्न दिया गया है कि सत्य अथवा असत्य बताइए। यहाँ पे भी ए, कुछ कथन दिए हैं, सत्य और असत्य बताना है, बिल्कुल सिंपल है। किसी पूर्णांक, पहला है किसी पूर्णांक तथा इसके योगात्मक प्रतिलोम का योगफल शून्य होता है, ये बिल्कुल सत्य लिखा है।
आप कहोगे क्यों? तो मान लो कोई पूर्णांक तीन है, उसका योगात्मक प्रतिलोम यानी उसका चिन्ह बदल जाएगा, माइनस तीन, इन दोनों को जोड़ेंगे प्लस तीन माइनस तीन कैंसिल हो जाएगा, जीरो आएगा, वही कह रहा है, ठीक है। खा है कि शून्य एक ऋण पूर्णांक है, ये बच्चों असत्य लिखा है, क्यों? शून्य ऋण पूर्णांक तो हो ही नहीं सकता, बीच में होता है ना मूल बिंदु, इधर माइनस वन होता है, इधर प्लस वन होता है, तो शून्य हमारा धन पूर्णांक है, ठीक है, या फिर उदासीन बोल सकते हो। फिर आगे है दो ऋण पूर्णांकों का योगफल धन पूर्णांक होता है, ये भी असत्य लिखा है। पिछले प्रश्न में भी अभी हमने आपको बताया था कि दो ऋण पूर्णांकों का योगफल, मान लो ऋण तीन ऋण पाँच, तो इनका योगफल कितना होगा, जुड़ेंगे और चिन्ह ऋण का ही रहेगा तो ऋण आठ रहेगा, तो दो ऋण पूर्णांकों का योगफल ऋणात्मक ही होता है, धनात्मक नहीं होता है। इसमें धन पूर्णांक लिखा है तो असत्य हो गया। आगे देखो, किसी पूर्णांक और शून्य का योगफल उस पूर्णांक के बराबर होता है, बिल्कुल सही लिखा है। क्यों? मान लो कोई पूर्णांक है तीन, तीन में हमने शून्य जोड़ दिया तो क्या आएगा, तीन ही आएगा, यही पूर्णांक, वही कह रहा है। आगे देखो, एक ऋण और एक धन पूर्णांक का योगफल सदैव धन पूर्णांक होता है, कोई जरूरी नहीं है, ये हमारा असत्य है। आप कहोगे क्यों जरूरी नहीं है, तो मान लो ऋण के हैं आठ, धन के हैं दो, तो कितने बचे, ऋण के छह बचेंगे, तो ये ऋणात्मक हो गई, ये कह रहा है कि सदैव धनात्मक होगा, तो ये गलत है, ठीक है। आगे है संख्या रेखा पर माइनस अठारह और प्लस अठारह शून्य से समान दूरी पर है, बिल्कुल सही है। संख्या रेखा हमारी ये है, अगर ये शून्य है तो जितना दूर इधर माइनस अठारह होगा उतनी ही दूर हमारा इधर प्लस अठारह होगा, ठीक है। तो ये बिल्कुल सही लिखा है, इसको हम लोग सत्य कर देंगे। लास्ट में है दो धन पूर्णांकों का योगफल सदैव धन पूर्णांक होता है, ये भी हमारा सत्य है। धन पूर्णांकों का योगफल सदैव धन पूर्णांक होता है। तो बच्चों इसी के साथ हमारे ये सत्य और असत्य वाले प्रश्न कंप्लीट होते हैं और इसी के साथ हमारा ये प्रश्न और ये एक्सरसाइज भी कंप्लीट होती है। I hope कि आप लोगों को ये एक्सरसाइज भी बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं कल फिर एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।